नमस्कारा प्लाइव सिटीज देख रहे हैं मैं हूँ जैशुकला बिहार में किसान बिल का मुद्दा गरमादा जा रहा है आपको बता दें कि तेजस्वी आदव ने पहले ही एलान कर दिया था कि किसान बिल के खिलाफ वो बिहार की सड़कों पर उत्रेंगे इतना ही नहीं बिहार के सभी जिला मुख्याले पर उनकी पार्टी प्रदर्शन करेगी इसके साथ ही किसानों को आगाह करेगी कि ये बिल किसान बिरोधी है तो वहीं दूसरी और भारत के कई ऐसे संगठन है जिन्होंने किसान बिल के विरोध में आज भारत बंद का ऐलान कर दिया है इस पास हुए तीन क्रिशी विद्यकों का विरोध अब सड़कों पर जोर पकड़ने लगा है भारतिय किसान यूनियान समेत विभिन किसान संगठनों ने शुक्रवार यानि की आज 25 सितंबर को भारत बंद का ऐलान किया है इस दोरान चक्का जाम किया जाएगा इसे कई विप ख्याले में समाप्त हो जाएगा पटना में भी नेता परतिपक्ष तेजस्वी आदव अपने आवास से किसानों और समर्थकों के साथ विरोध प्रदर्शन करते हुए पाटी कार्या ले जाएंगे तेजस्वी आदव ने आरोप लगाया कि NDA सरकार लगातार गरीब और कि किसान विरोधी फैसले ले रही है संख्याबल का इतना गुमान है कि बगएर किसानी संगठनों और राज्य सरकारों से राय मश्वरा किये ही क्रिष्टी क्षेत्र का भी नीजी करन ठेका प्रथा और कॉर्पोरेटी करन करने में आतुर है लोग सभा में एक तरफा तीन क्र विपक्ष्टे जस्वी आदो का आपको ये भी बता दें कि पिछले दिनों बेहार में कॉंग्रेस समर्थित सरकार बनी तो किसानों के लिए नियूंतन समर्थन मुल्य गारंटी कानून लाएंगे ये विपक्षी दलो का कहना है आपको ये भी बता दें कि पिछले दिनों जब कॉंग्रेस की बैठक हुई सदाकत आश्रम में कॉंग्रेस का रियाले में तो उस दोरान भी किसानों के मुद्दे पर सरकार को खिरा गया और कहा गया कि किसानों के हित में नहीं है और इसलिए सभी पक्षी पार्टियां के साथ साथ देश के कई ऐसे संगठन हैं जो में स्पी देना निवारे है तथा उससे कम खरीद करने पर सरकार नुकसान की भार पाई करेगी और दोशियों को सजा देगी ऐसा प्रावधान कानून हो जाए तो हम अपना आंदूलन वापस ले लेंगे लेकिन बहरहाल ऐसी कोई बात नहीं थी आज जो है वो प्रदर्श भी कर रहे हैं लेकिन खबर ये है कि आज भारत बंद का एलान कई संगठनों ने किया है इसके साथ हैं बिहार के सभी जिला मुख्यालियों पर राज़त भी आज प्रदर्शन करने जा रही है जिसका नेत्रेतो है नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव खुद करेंगे अ झाल